जो वह वाला सरीया दिख रहा है वही जमीन के नीचे काफी जाता है फिर इसको ऐसे इसमें फसाया जाता है इस वाले जाल में उदर से होते हो उदर से वह पिलर उदर के साइड जाएगा फिर जाते हुए उदर वाले मिलेगा पास क्रॉसिंग है उसी के पास जो है फ्लाइवर का निर्माण कर किया जा रहा है जो की रस्ता वगेरा बिल्कुल बंद हो चुके है इसी के बारे में आज की वीडियो होने वाली है जनकारी देने वाले हैं अगर आपका आना जाना इधर से है तो मत आईए काज तक दिखाते आपको सारी चीज़े क्या चीज़ कैसे है और यह वीडियो दोस्तों कल की डेट की शूट की गई है इक सकते हैं दोस्तों यह बैरी गेट्स लगा हुआ है यह कॉसल पुरी वाला मार्ग है बिलकुल यहां से उधर के साइड और यह सामने नाका हनमान गड़ी की और से आता है अभी दम ही बंद हैं तो और यह लोग है जा रहा है तो अभी बात कहने के को भी ज़लते आपको धिखाते आपने यहां यहांज कैसे है और दूप बहता है किया बज रहा है बाई गयारा बज चुके हैं यह देखे यहां पर कि अब हेल्मेट पर लगागे दिखाना रहता है तो काफी जादा दिक्कत हो जाती है यहां पर देखे यह दो पिलर यहां पर बन रहा है शॉर्ट वीडियो के दूरी इसकी जानकारी हम ने दी थी देखें वहां पर बैरीगेट्स यह पूरा देख सकते हैं इतना यहां पर यह लगा हुआ है बैरीगेट्स इधर की यह चीजें हैं उदर की वह चीजें जल्दी ही टूटेगी यह देखेंगी इसका पिलर का तोड़ा सा डायरेक्शन जो है अलका से इस साइड की हो रहा है ऐसे घूमते तब इदर जाएगा तो कहां पर क्या चीज टूटेगा वह तो बात की बात है शॉर्ट वीडियो में भी अपने जल्दी बे डाला था तो इसका लीचे वाली पिलर का वर्क हो रहा था जमीन के नीचे रहता है तो जी इतना मोटा मोटा रहता है जमीन के काफी नीचे तक डाला जाता है कैसे आप जा पाएंगी यहां गारियों के रहा जा पाएंगी बताईए बिल्कुल इब लॉक है तो थोड़ा सा वाइट करिए अगर थोड़ा वह दरस्ता होता है तो जाने में रिस्क रहता है इसलिए रोग देते हैं गारी माली जा गिर जाए कहीं तो आप ही का नुक्सा तो थोड़ा सा कहीं और से गुम के आप अपने जहां पर जाना चाहते हैं चले जाएगा इदर से अभी कुछ टाइम तक मत ही आईए गुसा हो मत यार का है गुसा रहे बाई इस साइट की और देगे पूरा जो है सरीए का जाल वगेरा यह बनाया गया है जाओ जाओ या जाओ यह स vibration रस्ता बंड है अभी देके इस पॉइंट पे यह आँ पर एगदन सिति जो है बुरी विसपैए परिये कि हूँजञर उद्थ्णा भी जाल जाता है एक तो मनजील इमारत की दोना नीचे जाल जाता है तब जा berht जाल ता...... होता है देगे एक पिलर सिधर के साइड भी बने गया यहां पर बनेगा यहां पर बनेगा जे देगे यहां पर जो वाला सरीया देख रहा है वही जमीन के नीचे काफी जाता है फिर इसको ऐसे इसमें फसाया जाता है इस वाले जाल में उधर से उते उधर से वो फिलर उधर के साइड जाएगा फिर जाते वह उधर वाले मिलेगा और उधर के साइड जाएगा गज्यावाल है साइकील वाले डगेल दिये तोड़ा साइड़े ये साइकील वाले ना चले दिये लागत बाए तो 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 साइकील अभी देखिए इधर के साइड का ऐसे होते हो जाएगा इस पॉइंट पे यह वाला जो आपको नजर आ रहा है यह वाला टूटेगा और उस साइड के और वह भी हटेगा वह जो बना हुआ है क्रॉसिंग जिससे बंद होती है वहां से होती है उस साइड के और से वह अलग पिला जाए उस पॉइंट पे देगे जल भराव हुआ पड़ा है बंद है रस्ता चचा चचा मानेंगे नहीं मगर चचा जाएंगे आए चलते हैं आगे अब उस पार तक चलते हैं फिर जो है वीडियो को इन करेंगी अगर आप डर तो आपको निसीट काट लेगा अगर आप नई डरें तो उसकी इमत नहीं कि आपके पास आजाए अब यहां से एक बार यह सीन देगे काफी बड़े में यह पूरा मलब हो चुगा है अहां से यह जो रस्ता बंदे गाड़ी गोड़ा आ जा रहा है क्रॉसिंग भी बंद है मौके पर एक लाइन जो है रेल्वे की इधर के साइड से आ रही है अब ड्रोन रहता तो दिखाया था एक भाई है ड्रोन से दिखाता है काफी साही लगता है देखने में इधर यह एक लाइन और बनेगी इधर के साइड वहां पर पट्रियों का वर्क किया गया है लफ साइड में बनाया जा रहा है एक लाइन इस सीधे लखनू की और इधर लेफ्ट साइड की और सुल्दानबुर की और इस पॉइंट में यहाँ पर लाइन बन रही है जो की इधर से होते हुए जाएगा यह वाला हिस्सा वाविस में जो है तूट जाएगा यह पक्का है अब यह देखे यह भी सब टूटना मलब है इधर भी पीलर वगएर रहेगा खाफी एड़ा तेड़ा मलब ऐसे गुमते वे जाएगा उस साइड की और अब यहां से यह राइट साइड के लिए सीधे यहां से जाएंगे तो यहां के तहसील कचहरी और रामपत मार्ग पर और इधर से यह गुमा हुआ है अब यहां पर देखे एक पिलर थोड़ को पिलर्ट 3 ये जो नजर आ रहा है वहाँ से ये ऐसे रहेगा पिर इदर से ये ऐसे जाएगा तो आप इससे अपको जंदाजार लगा सकते है ये वाला फ्वेंट जो है तूटेगा ये वाला इधर रहेगा और उधर वाला देखे उधर से साइड से जाएगा यहाँ पर देखे पुरा बीम हो गया रहा कैसे यहाँ पर ड़लाई किया गया है फर्मा लगा कर देखे यह किस डायरेक्शन में गुमावा है जिस पॉइंट पर मैं खड़ा हुआ हूँ यहाँ से ठीक सामने इस पॉइंट से ऐसे होते वे फिर ऐसे गुमेगा जो साइड की और जहां पर क्रॉसिंग बंद करने वाला बना हुआ था रूम उसको कौन सा रूम बोलते हैं वो जैसे सांप के आकार में ऐसे जितना भी मैंने यहां पर देखा है मिडिल पॉइंट पर जहां पर क्रॉसिंग वहां पर जरूर थोड़ा सा घूमा रहता है पता नहीं हो सकते हैं उसके पीछे कोई साइंस हो कि यह देखें यहां पर ही इतने हैवी अभी बिम तयार है बहुरी हैवी हैवी बिम जो है बने हो गया है इस पॉइंट पर देखें पिलर नमबर चार यह पांच है पिर वहां से अलग हो गया है रस्ता देख सकते हैं दोस्तों तीन रस्तों से आप लोगों को वीडियो दिखाना पड़ रहा है बेबाई की रहना मत यार पहर फिसल के कदरनाक दरीके से एक दम अभी तो गिरते हैं दोगे यहां सब यह बिम यहां बना हुआ है यहां बना हुआ है यहां बना हुआ है जल्दी ही रखा जाएगा इसके उपर लास्ट वाला पिलर साइद वह वहां पे है उस साइड की वर इधार के साइड जो है अगर जिसे अज़िए केंड जाना हो तो वीलर से तो आना जाना है बट अगर उस पार आप जाना चाहते हैं जहां से वीडियो शुरू हुए तो वह मुश्किल दें देखें यहां से एक बार स्वीन आप देख सकते हैं पुरा यह लास्ट फिलर है यहां पे अभी तना चोड़ा जो है अलब ठीक रहेगा यह फ्लाइओवर फ्लाइओवर के बगल में भी थोड़ा सा रस्ता रहेगा उस साइट की और भी देखिए रहेगा उस साइट की एक दम आके जो है यह सठ चुका है यहां पर देख सकते हैं एक दम पास में तो दोनों ही साइट फ्लाइओवर के नीचे भी रस्ता रहेगा इधर के साइट देखिए अब इसके ठीक सामने तूरा होते वे साधित गहनमान साइट आगे पड़ती यह 14 कोशी पर मार्ग भी है और इसी पर यह फ्लाइओवर मतलब बन रहा है यहां पर इस पॉइंट पर तो आगे थोड़ी दूरी के बाद वह स्वाली बिल्डिंग के पास इसका ढलान रहेगा कि स्वाली जो बिल्डिंग नजर आ रही है वहां पर कि ढलान रहेगा तो देखा दोस्तों आपने इस वाले फ्लाइओवर का बिल्कुल ही लेटेस्ट अपडेट क्या चीजे कितनी बना दी गए हैं तो आज की वीडियो भी यहीं पर रखते हैं दोस्तों फिर मिलते हैं आपको किसी और वीडियो के साथ किसी और नए किसी परामाले बेख आथ करूदों पर यही करते हैं